सो, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से CDAC का जो CCAT Examination होता है उसको 30 डेज में प्रिपेयर किस तरह से करना है। मैं आपको Study Materials बताने वाला हूँ, रिसोर्सेज बताने वाला हूँ, कितना टाइम देना है, वो सारी चीज़ें, पूरा एक स्टडी प्लान बताने वाला हूँ जो आपको फॉलो करना चाहिए और आराम से आप 30 डेज में CDAC का CCAT exam crack करोगे अच्छे रैंक के साथ। So hey friends, welcome to lastmomenttuitions। मेरा नाम सुमेर सिंह राजपुरोहित है और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से CDAC का जो CCAT Examination होता है उसको 30 डेज में आप किस तरह से क्रैक कर सकते हो। एक Non IT student के लिए भी है और एक IT student के लिए है। मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि कितना आपको पर डे टाइम डालना पड़ेगा, कौन से कौन से टॉपिक कवर करने हैं, तरीका क्या क्या होगा, कौन से यूट्यूब चैनल को फॉलो करना है, कौन से रिसोर्सेज है, कहाँ पे टेस्ट देना है, सब चीज़ मतलब ए टू जेड 30 डेज़ का प्लान पूरा बताने वाला। लास्ट में ये भी बताऊंगा पेपर अटेंड करने टाइम क्या चीज़ों का ध्यान देना है, सब कुछ एक वीडियो में कवर होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इतना क्लियर है। इसी के साथ साथ ये वीडियो की मैंने बेसिक से लाइक टारगेट रखी है वो है 1200 लाइक, तो वीडियो को फटफट लाइक कर दो। चैनल पे नए हो तो मैं ऐसे CDAC के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन लाता हूँ, सारी अपडेट लाता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और बिना टाइम वेस्ट किए चलो वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, तो चलो मैं अज्यूम करता हूँ कि आपके पास 30 दिन है, 30 दिन में आपको CDAC का CCAT Examination को देना है और अपने को अभी तैयारी करनी है। और मैं ये मान रहा हूँ कि आप एक Non IT student हो, तो Non IT student को ये ज़्यादा मुश्किल पड़ता है, तो हम उनके लिए बता रहे हैं, तो IT student का कवर हो जाएगा। मैं सेक्शन ए और सेक्शन बी बताऊंगा, सेक्शन सी के भी थोड़े से मैं रेफरेंस दे दूंगा, लेकिन जो मैं बी में बताने वाला वही आप सी में फॉलो कर सकते हो। इतना क्लियर है। तो सुमेर भाई, अगर मेरे पास 30 दिन है और मेरे को CDAC का एग्जाम को क्रैक करना है, CCAT जो एग्जामिनेशन होती है, तो उसके लिए मेरे को दिन का कितना घंटा डालना पड़ेगा? तो आपको मिनिमम 4 से 5 घंटे पुट करने ही पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि सिलेबस बहुत वास्ट है। अगर आप उन मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक भी करें और आपको स्कोर करना है, ऐसे नहीं किसी वैसे ही, क्योंकि यार अगर इसमें टॉप करोगे, अच्छे इंस्टीट्यूट में जाओगे, उधर प्लेसमेंट बहुत तगड़ी है ना भाई, कहीं भी जाना है तो अपने कॉलेज में ही सही है, फिर अपन CDAC क्यों कर रहे हैं? सिंपल सी बात है। तो अपने को 4 से 5 घंटे इसलिए डालना है क्योंकि अपने को मेहनत करनी है और अपने को अच्छा रैंक स्कोर करना है। इतना क्लियर है। अगर आप सोच रहे हो आधा घंटा एक घंटा हो सकता है क्या ऐसा कुछ पुट करके मैं निकाल रखता हूँ रैंक, तो भाई रहने दे, मत कर, क्यों रख कर रहे हैं।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
अब आ जाते हैं कि सुमेर भाई तरीका क्या फॉलो करना है। तो एक चीज़ मैं बता रहा हूँ कि सबसे पहले अपन ये जो 30 दिन में रेफरेंस बुक नहीं पढ़ रहे, क्या बात कर रहा है सुमेर भाई, रेफरेंस बुक नहीं पढ़ रहे? हाँ, रेफरेंस बुक नहीं पढ़ रहे क्योंकि वो दिन गए, 2.5-3 महीने अपने पास होते तो अपन रेफरेंस बुक से पढ़ते थे कि हम किताब से समझेंगे और फिर तैयारी करेंगे। नहीं, हम जो मेथड फॉलो करने वाले हैं वो वीडियो से कॉन्सेप्ट समझना है और उसके बाद क्या करना है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, जो वेबसाइट बता रहा हूँ, सिंपल सा। हमें पहले से लोगों ने चीज़ें समी-, सीखी पड़ी है, समझी पड़ी है, अपने को सिर्फ उनके वीडियोज़ देखने, ट्रिक समझनी है और सॉल्व करना है। ये जो अपना टेस्ट होने वाला है इसका मेन मकसद यही है कि कितने कम टाइम में आप ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व कर पाते हो, कैसे प्रेशर हैंडल कर पाते हो।
और कम टाइम में ज़्यादा प्रॉब्लम तब सॉल्व करवाओगे जब आपको ट्रिक पता होगी। ट्रिक का भी अपन ढूंढ के नहीं निकालेंगे, अपने को पहले से वीडियो देख के आ जानी चाहिए। क्लियर है? तो फॉर फंडा क्या होने वाला है, अपन रेफरेंस बुक को अभी से नहीं पढ़ेंगे। हाँ एक आध कहीं चाहिए तो चल ले सकते हो, लेकिन पूरा रेफरेंस बुक से नहीं पढ़ रहे, अपन वीडियो से समझेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, पूरा गेम प्रैक्टिस का। इतना क्लियर है? ओके, तो तरीका पता चल गया, ठीक है। कितने सेक्शंस होते हैं? तीन सेक्शन होते हैं। कितने सेक्शन होते हैं? तीन सेक्शन होते हैं, section A, section B, section C. तो मैं आपको ए बी का पहले बता देता हूँ। ए के अंदर तीन चीज़ें आएगी। अपना आएगा वर्बल एबिलिटी, जिसको इंग्लिश ग्रामर कहते हैं, दूसरा है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और तीसरा है अपना रीजनिंग। पहला जो वर्बल एबिलिटी है उसमें ऑलमोस्ट आपको पंद्रह से अठारह क्वेश्चन आएंगे। इसमें इंग्लिश आता है, सिनोनिम्स हो गया, एंटोनिम्स हो गया। इनको क्या पढ़ना है, मैं आपको लिस्ट ऑफ टॉपिक अभी आपके सामने हो जाएंगे। तो ये कुछ लिस्ट ऑफ टॉपिक्स है, छः से सात टॉपिक्स है। हमें क्या करना है, इसको पढ़ने का तरीका डियर सर यूट्यूब चैनल है, उस पर जाना है। ये टॉपिक्स को उधर डाल के डियर सर भी डाल दोगे तो आपको मिल जाएंगे। एक घंटे का वीडियो रहेगा, एक घंटे से डेढ़ घंटा, उससे ज़्यादा आप मतलब छः घंटा जाके पढ़ना नहीं है यूट्यूब पे कर एक टॉपिक को छः घंटा पढ़ूंगा, उतना टाइम भी नहीं है मेरे पास भाई। क्लियर है? कोई भी टॉपिक को बीस बीस मिनट के वीडियो मिल रहे, चालीस मिनट के मिल रहे, एक डेढ़ घंटे का देखने का उस टॉपिक को बस हो गया, उतना कर लिया, हाँ सुमेर भाई कर लिया। फिर क्या करना है, इंडिया विक्स डॉट कॉम पर जाना है और उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, दैट्स इट. तो कोई भी आप यूट्यूब चैनल जो आपको पसंद आए वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। उन टॉपिक को डालो, जो सही लग रहा है उसको देखो, लेकिन ज़्यादा लंबा मत खींचना। और यूट्यूब को वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड से देखो या फिर one point two five X की। अभी अपन स्मार्ट हो गए भाई, अभी अपन स्लो नहीं जाएंगे, अपने को फुल फास्ट में जाना है। इतना क्लियर हुआ? तो इंग्लिश ग्रामर कहाँ से करना है, डीएस सर के चैनल से आप कर सकते हो। सात टॉपिक मैं आपको दे रहा हूँ। आपको जो भी मैं इंपॉर्टेंस अगर आपने जो देखे ना, वो सब चीज़ों को आपको डाउन मतलब ऐसा स्क्रीनशॉट लेने की ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने सारा पूरा प्रॉपर पीडीएफ बनाया है, इसको मैंने अपने टेलीग्राम कम्युनिटी में डाला है, आप जाके जगह वहाँ चेकआउट कर सकते हो, वहाँ पे आप डाउनलोड कर पाओगे। तो फटफट टेलीग्राम कम्युनिटी ज्वाइन कर लो CDAC की, वहाँ पे लोग जो भी क्वेश्चन पूछते हैं एक दूसरे की मदद करते हैं और हम लोग वहाँ पे एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं भाई। तो आप CDAC की एल एम टी की टेलीग्राम कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हो। क्लियर है? पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इंग्लिश ग्रामर समझ लिया कहाँ से डीएसआर से करना है, कहाँ प्रैक्टिस करनी है, इंडिया बिक्स पे। और फ्री टेस्ट फॉर यू करके है, क्लियर है? तो वहाँ पे जो मैंने वेबसाइट दे रहा हूँ उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे आप अपना मॉक टेस्ट दे सकते हो CDAC के लिए। अब आ जाते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो टॉपिक है उसमें आराम से अराउंड बारह से तेरह टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट है। हमें इसको करना है, हमें उसको किस तरह से करना है। बारह से तेरह टॉपिक है, हर टॉपिक को अपने को एक से डेढ़ घंटा तो लगेगा उसके वीडियोस देख के समझने को। क्लियर है? वीडियोस देख के समझ लिया, उसको फिर प्रैक्टिस करना पड़ेगा। कोई भी चीज़ ना, ये एप्टीट्यूड पूरा गेम प्रैक्टिस का है। आप सोच रहे हो कि मैं सिर्फ समझ लेता हूँ, मेरे को आता है तो नहीं आने वाला भाई। इसको जितना आप हाथ बाहर निकालोगे उतना होगा। तो समझो तेरह टॉपिक है, तेरह टॉपिक को हर टॉपिक को भी दो घंटा दिया तो तेरह टॉपिक के कितने हो गए अपना छब्बीस घंटे, और एक एक घंटा प्रैक्टिस कर लो तो इसको अपने को और ऑलमोस्ट थर्टी से थर्टी फाइव आवर्स तो करना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, मतलब इसको ग्रुप में, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो, पर इन टॉपिक को कर लो। यूट्यूब चैनल अगर सुमेर भाई रिकमेंड करेगा तो एप्टीट्यूड अकेडमी करके यूट्यूब चैनल है, करियर राइड करके यूट्यूब चैनल है, और डी एस आर पे भी है। तो ये तीन चेकआउट करोगे तो आपका हो जाएगा। Same goes for reasoning. Reasoning के भी कुछ सात से आठ टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये थोड़े से बड़े होते हैं, पर इसको भी अपने को एक से डेढ़ घंटा देना, उसका कॉन्सेप्ट समझना और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना, दैट्स इट.
क्लियर है। अब अगर आप नहीं भटकना चाहते यार कि सुमेर भाई मेरे को चार जगह नहीं जाना है, मेरे को एक ही जगह पे सब चाहिए, तो lastmomenttuitions का एप्टीट्यूड कोर्स है, ये हर प्लेसमेंट के लिए कि अगर आप कोई कॉलेज की प्लेसमेंट की भी तैयारी कर रहे हो तो हम लोग ने उसके लिए बनाया है। उसमें आपको वर्बल, रीजनिंग और क्वांटिटेटिव सारे मिल जाएंगे। उसकी कोर्स की भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। वीडियोस और नोट्स सब कवर है उसमें, क्लियर है। लेकिन ये एप्टीट्यूड के लिए, अगर आप एप्टीट्यूड सेक्शन ए क्लियर करना चाहते हो। साथ में एलएमटी का Study Materials भी है जो सिर्फ CDAC के नोट्स प्रोवाइड करता है, section A, section B, section C, और वो भी पर्टिकुलरली CDAC के लिए। और आपको भतेरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना CDAC में आने वाला है, जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें इसमें कवर हो जाती है। ओके, अब आ जाते हैं सेक्शन बी के लिए। सेक्शन बी में आपको मैं बता देता हूँ उसको किस तरह से करना है। तीस दिन है ना, तो तीस दिन में से मैं इतना कह दूंगा कि मेरे को पाँच घंटा मैं दिन का पढ़ता हूँ, तो दो से ढाई घंटा तो मेरे को एप्टीट्यूड ही करना है। उसमें ये तीनों चीज़ों को रोज़ बैठना है। पहले इंग्लिश को आप मैं कहूँगा दो तीन दिन में निपटा दो, एक घंटा रोज़ का, और तीन चार दिन ले लो इंग्लिश को निपटा दो, और क्वांटिटेटिव और रीजनिंग को लगे रहो, मतलब उसके वीडियोस देखो और इंडिया बिक्स डॉट कॉम पर जाके प्रैक्टिस करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। क्लियर है? ठीक है, अब आ जाते हैं इसमें। सेक्शन बी में टोटल पांच टॉपिक्स होते हैं। ऐसे दो, सबसे पहला टॉपिक है वो है computer fundamentals. Computer fundamental theoretical चीज़ है, उसमें बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर्स के बारे में, इसके नोट्स आपको सनबीम के अलग जगह मिल जाएंगे। क्लियर है। एल एम टी पे Study Materials में भी इसके आपको नोट्स मिल जाएंगे। ये कुछ मतलब ज़्यादा नहीं रहे, एग्जाम का एक सब्जेक्ट कैसे आप इंजीनियरिंग के एग्जाम को कैसे एक दिन में निपटा देते थे, तो ऐसे थियोरेटिकल चीज़ें आप आराम से दो मतलब दो तीन दिन बैठो, एक एक घंटा ना, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा, तो आप इसको निकाल दोगे। अपने को क्या करना है, कंप्यूटर फंडामेंटल्स के एक बार नोट से पढ़ लेना है, कहीं वीडियोस मिल जाए तो उसको देख लेना। उसके बाद ना इसके एम सी क्यूज है किधर, सेनफाउंड्री डॉट कॉम पे, तो उधर जाके जितने ज़्यादा आप कंप्यूटर फंडामेंटल्स के एम सी क्यू सॉल्व करोगे उतना आप तगड़ा हो जाएगा। इसके दस क्वेश्चन आते हैं भाई, पचास मार्क्स का जो अपना सेक्शन भी होता है उसके दस क्वेश्चन आते हैं इसमें, तो अपने को उसकी तैयारी करनी है। इतना क्लियर है? सो आगे बढ़ते हैं। फिर दो चीज़ें आती है, दो टॉपिक है, वो है डीएसए और अपना सेकंड है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम। अब इन दोनों में थियरी तो आती ही आती है, साथ में इनमें सम्स भी पूछे जाते हैं। जैसे डीएसए में आपको सॉर्टिंग के सम्स पूछेंगे कि यार मर्ज सॉर्ट का सेकंड इटरेशन के बाद क्या रिजल्ट आने वाला है, इसको मर्ज कर दो, क्विक सॉर्ट कर सकते हैं। तो अलग अलग सॉर्टिंग एल्गोरिथम के बारे में पूछ सकते हो, तो अपने को पता होना चाहिए कि इसको सॉल्व कैसे करना है। इसके साथ साथ डेटा स्ट्रक्चर में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और मतलब उसका बेस्ट केस और वर्स्ट केस पूछ लेंगे। तो अपना अब्दुल बारी करके यूट्यूब चैनल है, वो अगर आप चेकआउट करोगे तो डीएसए थ्योरेटिकल लेवल पे बहुत अच्छा सिखाया है उधर। और अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम सीखना चाहते हो तो नॉलेज गेट और गेट स्मैशर, ये दोनों यूट्यूब चैनल बेस्ट है। इतना क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भैया, आगे जो आ जा रहा है वो है दो चीज़ें, वो है सी और ऊप्स, जिसको सी प्लस प्लस को यूज़ करके। काफ़ी नॉन आईटी के बच्चे क्या कह रहे हैं कि यार सी छोड़ देते हैं क्योंकि उसमें आता है कोड। अब कोड आता है तो अपन तो यार नहीं है ना आईटी वाले। मैं आपको सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये एग्ज़ाम देने के बाद छः महीना क्या कर रहे हो, नॉन आईटी का काम कर रहे हो क्या? अपने को आईटी में करियर बनाना है भाई। तो अब हम अभी गिव अप कर रहे हैं कि नहीं नहीं कोड है तो भाई आगे जीवन भर अपने को कोडिंग करनी है यार, तो अभी से क्या भाग रहे हो?
तो यार काफ़ी है कि मेरा एडवाइस इतनी है कि अपने को आठ से दस घंटे इसमें पुट करो, अपना हंड्रेड परसेंट दो, फिर भी नहीं हो रहा तो कोई नहीं, पर अपने को आठ से दस घंटे सी लैंग्वेज में देना है। तो जो अपना रोज़ का आप तीस दिन प्रैक्टिस कर रहे हो ना, उसमें रोज़ से फोर्टी फाइव मिनट्स अपने को सी में देना है। क्लियर है? सबसे पहले इसकी बेसिक्स जो इंपॉर्टेंस मैं आपको लिस्ट अभी बता देता हूँ, आपके सामने स्क्रीन पे रहेगी। तो अपने को जो टॉपिक दिख रहे हैं इनको कवर करने हैं, इसके लिए आप Jenny's lecture YouTube channel checkout कर सकते हो, उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है। आ, वो भी देख लोगे तो उतना बस है, सी अपना वहाँ पे हो जाएगा। इतना क्लियर है? हाँ सुमेर भाई, अब क्या करना है, इसके स्नाइपेट्स मिलेंगे आपको। आपको कहाँ पे मिल जाएंगे इसके स्नाइपेट, मतलब इसके जो एम सी क्यूज है कि इसको सॉल्व करो, वो अपने को सेन फाउंड्री डॉट कॉम पे मिल जाएंगे। तो वहाँ पे जाके अपने को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। शुरुआत में मैं मानता हूँ अपने से नहीं होगा, पर अपन वॉरियर है भाई, अपन गिव अप नहीं करते। तो अपने को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, बेसिक छो-, छोटे ईजी वाले करने, वो करते रहेंगे, फिर धीरे धीरे करेंगे, पर अपने को आठ से दस घंटा इसमें पुट करना है, समझ रहे हो? आठ से दस घंटा इसमें तीस दिन में पुट करना है, अपनी पूरी मेहनत करनी है इसमें। बाकी ऊप्स के कॉन्सेप्ट में मतलब इतने स्नाइपेट नहीं आते सी प्लस प्लस के, बेसिक से आते हैं, पर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। जो भी सारी चीज़ें है वो, वो अगर आपने क्लियर कर लिया तो ज़्यादा करके आप एम सी क्यूज़ कर पाओगे। ज़्यादा से ज़्यादा एम सी क्यूज़ आपको सेन फाउंड्री डॉट कॉम पर मिल जाएंगे और free test for you dot com पर जाके आप अपना मॉक टेस्ट दे सकते हो। It's all about game of practice, practice, practice. बाकी जो तीन चीज़ें बची हैं, माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर के लिए दो यूट्यूब चैनल है, भरत आचार्य बेस्ट है, और lastmomenttuition dot com, lastmomenttuition पे भी आपको मिल जाएगा। Computer architecture and organisation C O A lastmomenttuition पे मिल जाएगा आपको। और उसके साथ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, तो नेसो अकेडमी करके यूट्यूब चैनल है, यहाँ आप वहाँ से कर सकते हो। इतना लंबा नहीं खींचना है अपने को, क्या करना है, बेसिक कॉन्सेप्ट निपटाने, दो दिन देने का, दो दो तीन तीन घंटे मतलब निपटा निपटा दो एक एक सब्जेक्ट को। और उसको क्या करना है, उसके वीडियोस देखे टक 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 टक, एक बार फंडे समझ गए। उसके बाद क्या करना है, ट्यूटोरियल पॉइंट पे भी अगर आपको इनके आपको ना नोट्स मिल जाएंगे थोड़े थोड़े दिए हुए, तो वहाँ पे जाके एक बार गो थ्रू कर लेना है कि क्या बताया गया, क्लियर है। और उसके बाद क्या करना है, अपने को सेन फाउंड्री पर जाके फट्टे प्रैक्टिस करनी है, क्लियर है। तो सेक्शन ए हो गया, सेक्शन बी हो गया, सेक्शन सी हो गया, जितना भी था। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप पर्टिकुलरली सिर्फ CDAC के नोट्स चाहते हो, क्या CDAC के हिसाब से मेरे को एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना, इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जितना टॉपिक के अंदर है उसके नोट्स चाहते हो और प्रैक्टिस प्रॉब्लम चाहते हो, तो हमने पूरा CDAC के नोट्स बनाए जिसको हज़ार से ज़्यादा लोगों ने ले लिया। आप चेकआउट कर सकते हो, क्वालिटी नोट्स आपको मज़ा आएगा और आपकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। तो उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर आपने हमारा टेलीग्राम जो ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो वो कर लो, क्योंकि ये पूरा इंपॉर्टेंस जो भी मैंने आपको चीज़ों के दिए हैं सबके मैंने पास इंपॉर्टेंस है, वो प्रॉपर एक पीडीएफ बना के शेयर करूँगा कि पहले उतना करना है। अब आ जाते हैं सुमेर भाई, ठीक है हमारा हो गया, स्ट्रैटेजी पता चल गई। मैं आपको स्ट्रैटेजी में थोड़ा सा और भी एक चीज़ बता देता हूँ। तो सिंपल सी स्ट्रैटेजी में ये करना है कि पाँच घंटे दिन का देना है, पाँच घंटे में से तीन घंटा जो है वो एप्टीट्यूड में निकालना है अपने को। सेक्शन ए में पूरा फोकस करना है क्योंकि वो स्कोरिंग है।
सेक्शन बी जो है ना, उसमें से मैं कहूँगा कि जो दो घंटा अपने को सेक्शन बी के लिए देना है, तो क्लियर है। सेक्शन बी में तीस मिनट रोज़ कोडिंग करनी है यार। बाकी जो बाकी जो चार टॉपिक है उसको थोड़ा थोड़ा, मतलब तीस मिनट अपन ने दे दिए, फिर डेढ़ डेढ़ जो घंटा है वो डेढ़ डेढ़ घंटा आपको एक एक टॉपिक लेना है। समझो कंप्यूटर फंडामेंटल ले लिया, वो तीन चार दिन में निपटा दिया, फिर अपन ने ओ एस ले लिया उसको तीन चार दिन में निपटा दिया, फिर डेटा स्ट्रक्चर ले लिया उसको तीन चार दिन में, या फिर पाँच छः दिन में निपटा दिया। तो एक एक टॉपिक को लेकर निपटाना है। और लास्ट में एग्जाम के मतलब समझो चार पाँच दिन बचे हैं ना, दो दिन या तीन दिन बचे ना, उसमें सिर्फ प्रैक्टिस करनी है भाई, सिर्फ प्रैक्टिस, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट देने। क्यों? क्योंकि जब पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है वो मैं बता रहा हूँ, उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो पेपर है ना, ये गेम है कि कितना कम टाइम में आप कितना फटाफट सॉल्व कर पाओ। ऐसा नहीं है कि आपको आती नहीं है चीज़ें, आप कर तो लोगे, लेकिन ये है कि कितने कम टाइम में कर पाओगे। मेन गेम वही है। क्लियर? लोग पैनिक हो जाते, डर जाते, तो अपने को वो नहीं करना है। अपने को सबसे ज़्यादा पहले प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करोगे, टप करके समझेगा हाँ ये करना है उधर। इतना क्लियर हुआ? तो कुछ तीन टिप्स देना चाहता हूँ, जब आप पेपर अटेम्प्ट करो उस चीज़ का बहुत ध्यान रखना। सबसे पहली टिप है ना कि एक बार गो थ्रू करो। अगर सेक्शन ए के अगर आप पचास क्वेश्चन आप गो थ्रू कर पा रहे हो ना, तो टक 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 करके ये देख लो कि आपको कौन से आते हैं, और कुछ ऐसे जो ठक तो आराम से कर लो ना, तो फटफट उनको ईजिली सॉल्व कर लो। पहला आंसर पहले करने जाऊंगा, दूसरा दूसरा करूंगा ना, फ्लो में जाओगे ना अटक जाओगे। जो पहले आता है उनको कर लो, क्या पता लास्ट वाली चीज़ अपने को आती थी पर अपन ने देखी नहीं, तो देख लो सबसे पहली चीज़। डन। सेकंड चीज़ क्या है? सेकंड चीज़ है कोई भी सम पे ईगो को मत लो, अरे ये तो किया था मेरे को क्यों नहीं आ रहा है। भाई नहीं आता कोई बात नहीं, आगे बढ़ो, मेरे पास टाइम बहुत कम है, मैं बहुत मतलब अपने पास कितना टाइम बन रहा है, अपने को हर चीज़ को एक एक से डेढ़ मिनट देना तब तक तो आगे बढ़ना है, ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास, तो उस चीज़ का अपने को टाइम का ध्यान रखना है। क्लियर है? और ये दो ही मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इतनों को टाइम का अपने को ध्यान रखना है, बस वही चीज़ें हैं। अगर आप ऑलमोस्ट फोर्टी तक अटैम्प्ट करते हो पचास क्वेश्चन में, तो आप बहुत अच्छा स्कोर करते हो। तो ठुक्का भी ऐसा सब मारने में चले जाना, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग होती है। इतना क्लियर हो गया? तो ये था पूरा स्ट्रैटेजी। बाकी अगर आप lastmomenttuitions के नोट्स चाहते हो तो उसकी भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। आपको मतलब सारी रिसोर्सेज जो मैंने बताई है उन सब की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन, मतलब जो अपना टेलीग्राम ग्रुप है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लो, उधर आपको सब मिल जाएगा। इतना क्लियर है? बाकी यार बेस्ट ऑफ लक तुम्हारे प्रिपरेशन के लिए। यार मेहनत करोगे तो क्यों नहीं कर, कर पाओगे, और तुम कर सकते हो, इतना मेरे को बहुत विश्वास है तुम पे। क्लियर है? तो जो भी अपडेट्स आएगी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, मैं CDAC के बारे में यहाँ पे डाल दूंगा। और थैंक यू सो मच।